मेरे ख्याल से ये मूवी हर किसी ने देखी और अगर नहीं देखी तो मैं स्ट्रांगली रिकमेंडेड करूंगा कि जाकर इस मूवी को जरूर देखो और एनालाइज करो इसमें जो दिखाया गया है उस चीज़ को। नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में बात करने वाला हूँ आर्टिकल 15 के बारे में, जिसे डायरेक्ट किया अनुभव सिन्हा ने। हाँ, मुझे पता है ये मूवी बहुत पहले आई थी और एक लगभग एक साल पहले, और इसको मैं बहुत टाइम पहले देखना चाहता था, लेकिन क्या करूँ, कभी टाइम नहीं लगा, बट अब जैसे ही टाइम मिला मैंने इसको देख लिया। इसमें कास्ट है Ayushmann Khurrana, जिन्होंने प्ले किया एक आईपीएस ऑफिसर अयान रंजन का किरदार, Manoj Pahwa जिन्होंने इंस्पेक्टर ब्रह्मदत्त का किरदार प्ले किया है, कुमुद मिश्रा जिन्होंने एसआई किशन जाटव का किरदार प्ले किया है, और Mohammed Zeeshan Ayyub जिन्होंने निषाद नाम के एक दलित वर्ग से एक व्यक्ति का किरदार उन्होंने प्ले किया है। ये मूवी समाज में जात पात के नाम पर भेदभाव किया जाता है उस मुद्दे को उठाती है। और इस मूवी की सबसे खास बात मुझे ये पसंद आई कि किसी इंसान ने इतने संवेदनशील मामले पर मूवी बनाने की हिम्मत की, और उम्मीद करता हूँ कि आने वाले समय में बहुत सारे जो संवेदनशील मामले हैं उनके ऊपर मूवी बनाई जाएगी और लोगों को सच्चाई दिखाने की कोशिश की जाएगी। कहानी की बात करते हैं, आईपीएस अयान रंजन की पोस्टिंग उत्तर प्रदेश के एक गांव में होती है जहां पर जात पात बहुत बड़े पैमाने पर होता है। उस गांव में रेप होता है और दो लड़कियों को पेड़ से लटका दिया जाता है और एक तीसरी लड़की होती है पूजा जो जो लापता है और उसको ढूंढने में पुलिस लगी हुई होती है। ये जो मूवी है उसे फिक्शनलाइज किया गया है बदायूं गैंग रेप पर। मूवी की कहानी बताने से पहले मैं आप लोगों को एक बार ब्रिटिश शासन के अंतर्गत जो धार्मिक धर्म के आधार पर वो जो चुनाव सांप्रदायिक चुनाव प्रणाली लेकर आए थे, जो देश के लोगों को बांटने के लिए उन्होंने वो चीज़ लेकर आए थे, फिर कुछ टाइम बाद जो हिंदू समाज के लोगों को बांटने के लिए उन्होंने दलितों का सहारा लिया था। उन्होंने इन दल कहा था कि अब दलित को अलग से हिंदू से, मतलब जो अपना नेता चुनेंगे वो अलग चुनेंगे। तब महात्मा गांधी ने अनशन पे जाकर इस चीज़ को रोकने की कोशिश की थी और, और बाबा साहब अम्बेडकर के साथ बैठकर इस चीज़ को सुलझाया था। अब ये चीज़ क्यों बताई, क्योंकि उस टाइम जो अंग्रेजों ने कोशिश की थी, आज के टाइम में कुछ बुद्धिजीवी वो चीज़ें करने की कोशिश कर रहे हैं और आज भी वही व्यवस्था बनाकर कुछ लोग दलित समुदाय का यूज़ करके सत्ता में पहुंच जाते हैं और फिर वो दलित समुदाय के बिल्कुल भी हित की बात नहीं करते। एक डायलॉग जो इसके अंदर बोला गया जो मुझे बहुत पसंद आया कि जो राजनेता होते हैं वो इसी दलित समुदाय से उठकर आते हैं, वो इन्हीं दलित समुदाय के लोगों को ये आश्वासन देते हैं कि उनके हक की बात होगी, लेकिन जब वो जीत जाते हैं तो फिर वो मूर्तियां बनाने में लग जाते हैं, लेकिन जब वो अपोजिशन में होते हैं तो पूर्ण रूप से वो दलित बन जाते हैं। वैसे मैं एक बात यहाँ पर ऐड भी करना चाहूँगा कि इस मूवी के माध्यम से आप ये भी समझ सकते हो कि एक्चुअल में जिनको आरक्षण की जरूरत है उन तक वो आरक्षण पहुंच भी नहीं रहा, कैसे एक वर्ग को दबा कर रखा जा रहा है, और जिन लोगों को आरक्षण की एक्चुअल में जरूरत ही नहीं है, जो अपने आप को समृद्ध कर चुके हैं, उन तक ही वो चीज़ें पहुंच पा रही हैं, वही उस चीज़ का फ़ायदा उठा रहे हैं। जिनको एक्चुअल में पहुंचना चाहिए वहां तक वो आरक्षण पहुंच ही नहीं रहा। और इसी वजह से भारत की इस समुदाय की जनता काफ़ी टाइम से अपने आप को आगे लाना तो दूर की बात है, एक बराबरी का हक दिलाने के लिए लड़ाई लड़ रही है। एक ऐसा भारत जहां आज भी लोग जात पात के आधार पर लोगों के बीच में भेदभाव करते हैं। और ये सच है, कोई ये नहीं है कि सिर्फ मूवी या वेब सीरीज में दिखा दिया वहीं तक वो चीज सीमित है, नहीं नहीं, वो रियलिटी में एक्चुअल में वो चीज़ें हो रही हैं। और इसमें एक बात सही बोली गई है कि कभी हरिजन हो जाते हैं, कभी बहुजन हो जाते हैं, लेकिन कभी जन नहीं बन पाते। इतना टाइम हो गया देश को आज़ाद हुए, लेकिन आज भी इस समुदाय की हालत इतनी दयनीय है जो ये बताती है कि सरकार ने आज़ादी के बाद इतना कुछ किया नहीं दलित समुदाय को आगे लाने के लिए, उनकी स्थिति सुधारने के लिए, सिर्फ और सिर्फ यूज़ किया एस सी एस टी का एज ए वोट बैंकिंग के तौर पर। और आज भारत के हर नागरिक को ये समझने की ज़रूरत है, अगर देश को आगे लेके जाना है तो इस जात पात की बीमारी से छुटकारा पाना ही होगा। और साथ ही साथ उन लोगों को पहचानने की भी ज़रूरत है जो दलित समुदाय का यूज़ करके अपना उल्लू सीधा करते हैं, और कुछ ऐसे लोग जो दलित दलित बोलकर ऐसा फील करवाते हैं कि भारत के नागरिक नहीं है और उन्हें बरगलाने की कोशिश की जाती है। और एक मुद्दा इसमें उठाया गया कि कैसे S C S T category के ही लोगों को सीवर या गटर में उतारा जाता है हाथों से सीवर को साफ करने के लिए। यूपी के शहर और गांव में नालों को साफ करने के लिए चलो ये चीज़ें हो तो रही थी, लेकिन वहाँ इतने पिछड़े इलाके में दिखाया गया। लेकिन एक चीज़ मैंने खुद देखी हुई है तो दिल्ली के अंदर भी सरेआम चीज़ें चल रही है, उन्हें कोई सेफ्टी इक्विपमेंट नहीं दिया जाता, मशीनें यूज़ नहीं की जाती। एक इंटरव्यू मैंने देखा था, उसमें कहा गया था कि भी चीज़ें तो आई थी, इक्विपमेंट तो आए थे, लेकिन कॉन्ट्रैक्टर उनसे वो चीज़ें नहीं देता। सेफ-, सेफ्टी के लिए ग्लव्स हो गया, मास्क हो गया, वो चीज़ें उन्हें देता ही नहीं। तो इससे कितने लोगों की जान चली जा रही है दम घुटने की वजह से, वो जब वो सीवर में उतरते हैं। और मुझे उम्मीद है कि आने वाले टाइम में इतने संवेदनशील मामले जो और भी बाकी रह गए हैं उन पर भी मूवी ज़रूर बनेगी और लोगों को ये सोचने पर मजबूर करेगी कि वो अपने आप को इतना एडवांस समझ रहे हैं, एक्चुअल में वो कहाँ पर हैं। बात करें एक्टिंग की तो सभी किरदारों ने बहुत दमदार परफॉर्मेंस दिया है। मेरी तरफ से इस मूवी को मैं देना चाहूँगा एट आउट ऑफ टेन स्टार। आपने ये मूवी देख ली और आपको क्या लगता है, आपके विचार क्या हैं, तो कमेंट बॉक्स में लिखकर अपने विचार प्रकट कर सकते हैं। बेशक मैं उन चीज़ का रिप्लाई जरूर दूंगा। खैर बस आज के लिए इतना ही था इस वीडियो में। Thanks for watching this video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।